नमस्कार दोस्तों, Today Talk के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, लास्ट वीडियो सेशन में मैंने आपको बताया था राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी के एग्जाम में जो स्कोरिंग टॉपिक्स होने वाले हैं वो कौन-कौन से हैं। मैंने डिटेल से आपको उसके बारे में जानकारी दी थी और मैंने आपको ये भी बोला था कि जरूरी नहीं है आप पूरा सिलेबस लेकर बैठो, बहुत सारी चीजें आप छोड़ दो, स्किप कर दो, आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इस बार एग्जाम में गुड अटेम्प्ट्स क्या होगा, सेफ स्कोर क्या होगा, कितने मार्क्स लाने पर ये एग्जाम क्लियर हो जाएगा प्रीलिम्स का, और अब क्या हम पढ़ें ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए। अभी दोस्तों इस वीडियो में हम यही चीजें डिस्कस करने वाले हैं कि एग्जाम में आपको कितने सवाल करके आना है और कम से कम कितने अंकों पर आपका ये एग्जाम क्लियर होगा, जो कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं, तो ध्यान से आप देखिएगा और मेरी बात को समझिएगा ताकि एग्जाम में आपकी हंड्रेड परसेंट इस वीडियो सेशन से हेल्प हो। देखिए, जो आपके सवाल लगातार पूछे गए हैं, safe score, cut off, cut off का तो देखो डिस्कशन होता है एग्जाम होने के बाद में, लेकिन यहाँ पर हम सेफ स्कोर के बारे में बात करेंगे कि सेफ स्कोर क्या होगा जिससे आपका ये एग्जाम क्लियर हो जाए, आप मुख्य परीक्षा में बैठने के लायक बन जाओ। इसके बाद में कितने मार्क्स लाने पर एग्जाम क्लियर होगा इसके बारे में बात करेंगे, और अब हम क्या पढ़ें ताकि हमारा कम समय में भी ये एग्जाम पास हो, हो सके। चलिए यहां पर देखिए जो टॉपिक्स है वो मैं आपको समझा देता हूं एक बार। आपका जो सिलेबस है वो नौ भागों में बांटा गया है। सबसे पहले Current Affairs है जिसके तीन से पांच सवाल आएंगे। यहां पर तो मैं कहूंगा आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिएगा। इसके बाद में आते हैं ज्योग्राफी पर, जिसमें विश्व, भारत और राजस्थान तीनों शामिल किए गए हैं। तेरह से पंद्रह सवाल यहां से बन जाएंगे, तेरह से पंद्रह सवाल यहां से बनेंगे। इसमें से मैं आपको बता दूं कि जो विश्व का भूगोल है यहां से मात्र तीन सवाल आपसे पूछे जाएंगे, तीन से चार सवाल मात्र पूछे जाएंगे विश्व के भूगोल से। तो आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो, चाहो तो छोड़ सकते हो। मेरा काम इस वीडियो सेशन में यह समझाना है कि आपको कैसे तैयारी करनी है, ठीक है। भारत और राजस्थान के भूगोल से आपसे सवाल पूछे जाएंगे लगभग दस से बारह क्वेश्चन, ठीक है, इसको आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद में बात करते हैं कृषि और आर्थिक विकास की। राजस्थान और भारत की कृषि का और आर्थिक विकास कैसे हुआ, इसके संबंध में पंद्रह से सत्रह सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। कम से कम लेकर चलिए पंद्रह सवाल, अधिकतम सत्रह सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो राजस्थान और भारत के संदर्भ में आपको दिया गया है कृषि और आर्थिक विकास, तो इसको आप तैयार कर लीजिए। इसके बाद में आगे देखिए, मैं सेशन में आपको बताऊंगा कि कितने अंकों पर इस बार आपका सिलेक्शन होने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, ताकि आप फिर उन मार्क्स को विभाजित कर लेना और उसके अनुसार आप तैयारी कर लेना। इसके बाद चार नंबर पे इतिहास व संस्कृति में मैंने आपको बताया पंद्रह से बीस सवाल पूछे जाएंगे। ध्यान रखिएगा कि भारत का इतिहास जो है वहां से ज्यादा सवाल नहीं आएंगे, लगभग तीन सवाल या चार सवाल आपसे पूछे जाएंगे।
बाकी दोस्तों राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की कला संस्कृति के लगभग 15 सवाल आपसे डेफिनेटली पूछे जाएंगे, 15 से 17 सवाल आपसे यहां से पूछे जाएंगे। तो राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति। इसके बाद में देखिए रीजनिंग लेते हैं, तो रीजनिंग के 10 सवाल आएंगे, ठीक है। इसके बाद में मैथमेटिक्स की बात करें तो 15 सवाल आपसे पूछे जाएंगे। अब आपको ये सोचना है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रोंग है, कौन सा सब्जेक्ट एकदम वीक है, या कौन से सब्जेक्ट को आपने अब, अब तक एक बार भी नहीं अच्छे से तैयार किया है, आप उसको छोड़ ही देना, उसको टच नहीं करना है। इंग्लिश हिंदी की बात करें तो 20 सवाल दोनों के मिलाकर आएंगे, 10 इंग्लिश के और 10 हिंदी के। इंग्लिश हिंदी में मैं आपको बता दूं कि ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है, तो आप इनकी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज है और आप स्कूल टाइम से ही इनकी तैयारी करते आ रहे हैं, तो मेरे हिसाब से किसी के लिए ज्यादा मुश्किल काम नहीं होगा। इसके बाद में राजस्थान की राज व्यवस्था के 10 सवाल आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, 10 से 11 सवाल राजस्थान की राज व्यवस्था से पूछे जाएंगे, इसको तैयार कर लेना भाई, बिल्कुल मत छोड़ना, ठीक है। इसके बाद में कंप्यूटर के आपसे 10 सवाल पूछे जाएंगे, बेसिक कंप्यूटर के 10 सवाल पूछे जाएंगे, बहुत सारे लोग इसको तैयार नहीं करेंगे। मैं ये कहूंगा आरएसएम एसएसबी के एग्जाम में कंप्यूटर के जो सवाल पूछे जाते हैं वो ज्यादा मुश्किल नहीं पूछे जाते हैं, इससे आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है। मेरा ये कहना है इसको आप पढ़ लीजिएगा, ज्यादा नहीं पढ़ना है। आप अगर तीन, दो से तीन दिन अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो भी आपका हो जाएगा। और अगर आपको स्मार्ट तरीके से कंप्यूटर पढ़ना है, मान लीजिए आपने कभी आरएससीआईटी किया है या कंप्यूटर आपका सब्जेक्ट रहा है, आपने तैयारी कर रखी है थोड़ी बहुत, तो आप एक काम कर सकते हो, योर एग्जाम हेल्पर की एक ई बुक है Computer Gyan Kosh के नाम से, आप उसको परचेज कर सकते हो, ठीक है। ई बुक है और 8 से 10 घंटे में आप उस बुक को निकाल लोगे तो डेफिनेटली 10 में से आप 7-8 सवाल सही करके आ जाओगे। तो आपको इस एग्जाम से डरना नहीं है, इसका मुकाबला करना है। हम मानते हैं कि पटवारी वाले बच्चों ने बेहतरीन तैयारी कर रखी है, लेकिन ये प्रारंभिक परीक्षा है, ठीक है। एक बार अगर आपने प्रारंभ, प्रारंभिक परीक्षा को निकाल लिया तो आप डेफिनेटली मुख्य परीक्षा में सबके इक्वल हो जाओगे, सम्मान हो जाओगे, फिर आपको डरना नहीं है, बराबर आपको टाइम मिल जाएगा तैयारी करने के लिए, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है कि आपको देखो एग्जाम में अगर नेगेटिव मार्किंग होती है तो आपको 95 से 100 सवाल करके आने हैं। आपका टारगेट ये होना चाहिए कि मैं 95 से 100 सवाल करके आऊंगा, ठीक है। ये मैं जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, बाकी एस सी एस टी के जो कैंडिडेट्स है वो अपनी, अपना देख सकते हैं कि उनको कितना सवाल, कितने अटेम्प्ट्स करने हैं, कितने सवाल करने हैं। लेकिन ये जनरल के हिसाब से मैं बात करूं तो 95 से 100 सवाल आप करके आते हो नेगेटिव मार्किंग होने पर, तो आपके गुड अटेम्प्ट्स माने जाएंगे। अगर गुड स्कोर की बात करें तो 70 प्लस मार्क्स आप लेकर आते हो तो बेहतरीन आपका स्कोर माना जाएगा, ठीक है। मैं 70 प्लस जनरल ओबीसी के अकॉर्डिंग ही बात कर रहा हूं, ठीक है। हो सकता है 2-5 नंबर ऊपर नीचे इसमें हो जाए, वो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये डिपेंड करेगा कि आरएसएम एसएसबी कितने गुणा बच्चों को मेंस के एग्जाम में बिठाने वाला है ये उस पर डिपेंड करेगा। हो सकता है पांच गुणा बच्चों को बिठाए, हो सकता है दस गुणा बच्चों को बिठाए, ये डिपेंड करता है आरएसएम एसएसबी पर। तो अभी हम इसके बारे में ज्यादा नहीं कह सकते, लेकिन अगर आप 70 प्लस पहुंच जाते हैं तो डेफिनेटली आपका सेफ स्कोर होगा, गुड स्कोर होगा और आप मुख्य परीक्षा में बैठने के लायक बन सकते हो। इसके बाद में बात करूं तो दोस्तों अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो मेरी बात ध्यान से सुनना, आपको सारे 120 सवाल ही करके आने हैं, ठीक है। उसमें तो आपको तुक्के भी मारकर आना है, लेकिन ये जरूर ध्यान रखिएगा कि कम से कम नब्बे पिचानवे सवाल आपके अच्छे होने जरूरी है, यानी सही होना जरूरी है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होने पर 120 सवाल करके आओगे, हो सकता है 8 से 10 सवाल आपको जो नहीं आ रहे वो भी सही हो जाए, तुक्का आपका सही हो जाए, क्योंकि फिर बिना डर के आप एग्जाम दोगे तो आपके साथ थोड़ा अच्छा ही होगा। लेकिन उससे क्या होता है कि फिर जो मार्क्स है, गुड स्कोर जो आपका है, सेफ स्कोर है, वो भी थोड़ा ऊपर चला जाएगा। तो सभी को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो सेशन आपको समझ में आया है अच्छे से, जो भी मैंने आपको बातें बताई है। फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए और वीडियो सेशन लेकर आऊंगा जिसमें मैं मेरी तरफ से आपको बेहतरीन जानकारी देने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के एग्जाम के लिए। और जो लोग नए हैं चैनल पर वो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिले। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां भी आपको अपडेट्स मिलती रहती है। दोस्तों।